नमस्कार दोस्तों, मैं Yogesh Maharia, Maharia Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों, आज हम भारतीय संविधान की कड़ी में बात करने वाले हैं राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां पुलिस, पटवार, रीट व अन्य सभी भर्ती परीक्षाओं में समान रूप से उपयोगी है दोस्तों। आप रेलवे का कोई भी एग्ज़ाम देंगे तो उसमें भी ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। तो आइए आज हम राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पूर्व मैं आपको बता दूं, हम भारतीय संविधान का भाग पाँच संघ सरकार अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन पढ़ रहे हैं। उसमें हमने सबसे पहले हमारा जो कार्यपालिका है वो <clears throat> कार्यपालिका को शुरू किया। कार्यपालिका से संबंधित अनुच्छेद बावन से लेकर अठहत्तर तक है और कार्यपालिका के अंतर्गत राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी आते हैं दोस्तों। इसी कार्यपालिका के अंदर हमने भारत के राष्ट्रपति को पढ़ना स्टार्ट किया था। तो भारत के राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद बावन से लेकर बासठ तक मुख्य रूप से हैं, ठीक है। इसके बाद में हमने अब भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां हम पढ़ रहे थे, जिसमें हमने सबसे पहले कार्यपालिका शक्तियां पढ़ी, फिर हमने विधायी शक्तियां पढ़ी और फिर हमने न्यायिक शक्तियां अर्थात समाधान की शक्तियां और उच्चतम न्यायालय से परामर्श की जो शक्ति है राष्ट्रपति की, उसको हमने पढ़ा। इसके बाद में हमने राष्ट्रपति की जो सैन्य शक्तियां हैं वो भी हमने पढ़ी दोस्तों। आज हम राष्ट्रपति की अंतिम रूप से जो शक्तियां पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी औपचारिकता के हम सीधे टॉपिक पर चलते हैं और शुरू करते हैं। तो आइए, आज का हमारा हेडिंग होगा राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां। देखिए दोस्तों, नाम से ही प्रतीत हो रहा है आपातकालीन अर्थात emergency, यानी कि आपातकालीन स्थितियों में जिन शक्तियों का प्रयोग किया जाएगा वे आपातकालीन शक्तियां कहलाएंगी। लेकिन इनका उल्लेख भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है, तो यदि हम बात करें तो देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान का भाग 18 आपात उपबंध का प्रावधान करता है। और भारतीय संविधान के भाग 18 से संबंधित अनुच्छेद बावन से लेकर तीन सौ बावन से लेकर 360 के मध्य हैं दोस्तों। अर्थात आपातकालीन जो प्रावधान है, आपात उपबंध हैं, वो अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर 360 के मध्य में है। हम ये भी कह सकते हैं कि राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ अनुच्छेद तीन सौ बावन से अनुच्छेद 360 के मध्य में है। ठीक है, एग्जामिनर हमसे किसी भी प्रकार का यहाँ पर सवाल पूछता है तो उसका आंसर दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर 360 ही होगा। अन्य सवाल भी बनते हैं। आपका ये पूछ ले एग्जामिनर कि राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ भारतीय संविधान के किस भाग में हैं, तो आपको ज्ञात रखना है भारतीय संविधान का भाग 18 इससे संबंधित है। संबंधित अनुच्छेद तो आपको अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर 360 ज्ञात रखना है दोस्तों। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ दोस्तों जो है वो ये है कि अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर अनुच्छेद 360 के मध्य में जो राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों के प्रावधान किए गए हैं, तो कितने प्रकार के आपातकाल का प्रावधान भारतीय संविधान के भाग 18 में किया गया है। तो देखिए दोस्तों, मुख्य रूप से यदि हम बात करें तो भारतीय संविधान के भाग 18 के अंदर यदि हम देखें तो तीन प्रकार की आपातकालीन शक्तियों का प्रावधान किया गया है। तीन प्रकार की कौन-कौन से? सबसे पहले राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा राष्ट्रपति शासन और तीसरा वित्तीय आपातकाल। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम इसको पहले देख लेते हैं। तो यदि हम बात करें भाग 18 में तीन प्रकार के आपातकाल की बात की गई है। तीन प्रकार कौन-कौन सा है, जरा इसको भी देख लिया जाए। देखो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें तो राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है। साथ ही हम बात करें तो दूसरा जो है उसे हम राष्ट्रपति शासन के नाम से जानते हैं।
यदि हम तीसरे की बात करें तो तीसरी जो आपातकालीन प्रावधान है, हम उन्हें वित्तीय आपातकाल के नाम से जानते हैं या वित्तीय आपात भी जब हम उसे कह सकते हैं। तो हमारे सामने कितने प्रकार के आपातकालीन प्रावधान हो गए? तीन प्रकार के आपातकालीन प्रावधान भारतीय संविधान में वर्णित है दोस्तों। यहीं से अगला सवाल बनता है कि राष्ट्रीय आपातकाल का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो इसका आंसर है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ बावन। इसी के साथ यदि वो पूछ ले कि राष्ट्रपति शासन के प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। इसी प्रकार आपका वो वित्तीय आपातकाल के संबंध में पूछेगा कि वित्तीय आपातकाल से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, तो अनुच्छेद तीन सौ साठ है दोस्तों। यानी कि मुख्य रूप से आपके ये तीनों अनुच्छेदों में बताया गया है कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है, तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन का और अनुच्छेद तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल का प्रावधान किया गया है दोस्तों। अब हमारे मन में अनेक सवाल उठते हैं, आप लोगों के मन में अधिकांश बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे, सर आपातकालीन शक्तियों के प्रावधान भारतीय संविधान में क्यों किए गए, इनकी क्या आवश्यकता पड़ती है, इनकी क्या भूमिका है, ठीक है, तो उन सभी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। एक एक पॉइंट को लेकर हम चलेंगे जिससे आपके सभी कंसेप्ट क्लियर हों, ठीक है। साथ में जो मेरे मित्र नए हैं वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, उन पर कमेंट करें, साथ ही वीडियो को अपने संबंधित दोस्तों के साथ शेयर भी करें जिससे अधिक से अधिक लोगों को इन कक्षाओं का लाभ मिल सके। तो आइए दोस्तों पुनः हम टॉपिक पर चलते हैं। अब देखिए, राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन में प्रावधान किया गया, लेकिन क्या दोस्तों आपको पता है ये जो आपातकालीन प्रावधान किए गए हैं तो इनका आधार क्या होगा, इनको लागू करने का तरीका क्या होगा, क्या पूरे भारत पर एक साथ लागू होंगे या किसी क्षेत्र विशेष पर लागू होंगे? इस प्रकार के बहुत सारे सवाल प्रत्येक एग्जाम में आते रहे हैं, पूछे जाते रहे हैं और पूछे जाते रहेंगे। और वर्तमान में तो आपको पता है भारत और चाइना का विवाद क्या हुआ, संवैधानिक जितनी भी परिस्थितियां हैं, यदि मैं बात करूं, अधिक महत्वपूर्ण हो जाती हैं, और जिसमें राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रीय आपातकाल और वित्तीय आपातकाल तीनों में से सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण परिस्थिति वर्तमान में उत्पन्न होती है वो है दोस्तों राष्ट्रीय आपातकाल। लेकिन आप राष्ट्रपति शासन को भी कम नहीं आंक सकते, क्योंकि वर्तमान में जिस प्रकार का राजस्थान में जो राजनीतिक घटनाक्रम घट रहा है तो वो आने वाले समय में राष्ट्रपति शासन की ओर संकेत कर रहा है। ऐसी परिस्थितियों में एग्जामिनर द्वारा यहां से सवाल बनाया जाना स्वाभाविक है दोस्तों। तो आइए हम आगे देखते हैं। अब देखो दोस्तों, हम तीनों में से एक एक को पढ़ेंगे। पहले मैं राष्ट्रीय आपातकाल की बात करूंगा, फिर मैं राष्ट्रपति शासन की बात करूंगा और फिर मैं वित्तीय आपातकाल की बात करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो देखो सबसे पहले यदि मैं बात करूं तो राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद तीन सौ बावन। अब देखिए दोस्तों, यहीं पर लिख रहा हूं। देखिए अनुच्छेद तीन सौ बावन की जो हेडिंग है वो क्या है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में तो बताया गया कि राष्ट्रीय आपातकाल होगा, ठीक है, लेकिन अनुच्छेद तीन सौ बावन की जो मुख्य रूप से संविधान में वर्णित जो हेडिंग है दोस्तों वो क्या है, उसकी मैं बात करता हूं। तो यहां पर संविधान में वर्णित जो हेडिंग है वो है आपात की उद्घोषणा। आपात की उद्घोषणा। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों आप फटाफट से इसको उतार लीजिए, क्योंकि मैं राष्ट्रीय आपातकाल यहाँ से लिख के अगर प्रारंभ करूँगा तो आपको इससे संबंधित बहुत सारी चीज़ें यहाँ तक अपन नीचे तक पढ़ेंगे, एक साथ समझाऊंगा। इसका आधार क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल कि किस आधार पर लगाया जाएगा, कितने क्षेत्र पर लगाया। सबसे पहले हम क्षेत्र की बात करेंगे, फिर हम आधार की बात करेंगे, फिर लागू करने के तरीके की बात करेंगे, ठीक है। साथ ही में हम इसके वापस लेने के तरीके की बात करेंगे, इसको जारी रखने की तरीका क्या है, इसकी अवधि क्या होगी, इसका प्रभाव क्या होगा, एक एक पॉइंट्स पर सीधे टू द पॉइंट हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे तुरंत प्रभाव से मैं आगे राष्ट्रीय आपातकाल पर अच्छे से बात कर सकूं, क्योंकि एक साथ लिखूंगा तो मुझे समझाने में भी आसानी होगी और आपको समझने में भी। अभी दो तीन पॉइंट मैं यहाँ लिखवा दूंगा, फिर वापस ऊपर लिखने पड़ेंगे, तो इससे अच्छा है आप एक ही साथ लिख लें। जल्दी कीजिए दोस्तों।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इतनी देर में, तो मैं इसे मिटा देता हूं। अब देखिए दोस्तों, ये तो आपको समझ में आ गया कि भाग 18 में राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों का प्रावधान है अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 के मध्य में। तो अब हमारा जो हेडिंग होगा वो सीधा होगा राष्ट्रीय आपातकाल, और जिस पर हम एक एक पॉइंट पर खुल के चर्चा करने वाले हैं। अब देखो दोस्तों, ये हमारी हेडिंग हो गई राष्ट्रीय आपातकाल। अब राष्ट्रीय आपातकाल की यदि हम बात करें तो राष्ट्रीय आपातकाल के संबंधित अनुच्छेद कौन से थे? अनुच्छेद तीन सौ बावन सबसे पहले, ठीक है। यही मैं लिखने जा रहा हूं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन क्या कहता है, अनुच्छेद तीन सौ बावन की हेडिंग क्या है। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन की हेडिंग है आपात की उद्घोषणा, अर्थात राष्ट्रीय आपातकाल के जो लागू होने की जो घोषणा है, जो आदेश जारी किया जाता है, वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन ही किया जाएगा दोस्तों, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ बावन इस बात का प्रावधान करता है कि राष्ट्रीय आपातकाल की जो घोषणा की जाएगी, अर्थात राष्ट्रीय आपातकाल कितने क्षेत्र पर लागू होगा। हम बात करें तो राष्ट्रीय आपातकाल संपूर्ण भारत या उसके किसी भाग पर। देखो दोस्तों, राष्ट्रीय आपातकाल पूरे भारत में एक साथ लगाया जा सकता है। राष्ट्रीय आपातकाल की जैसे ही घोषणा होती है तो राष्ट्रीय आपातकाल पूरे देश में एक साथ भी लगाया जा सकता है, और मान लीजिए पूरे देश में ना लगाकर किसी क्षेत्र विशेष में भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। तो हम कह सकते हैं संपूर्ण भाग या उसके किसी भाग पर। तो हम बात किया, हमने बात की संपूर्ण भारत के क्षेत्र या उसके किसी भाग पर या उसके किसी क्षेत्र पर। ठीक है दोस्तों, यानी कि पर्टिकुलर यदि वर्तमान में भारत सरकार चाहे तो लद्दाख में राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकती है। वो कह सकती है, उसको अधिकार प्राप्त है कि वर्तमान में चीन के साथ हमारे जिस प्रकार की गतिविधियाँ हैं, जिस प्रकार का हमारी सैन्य झड़पें हुई हैं, तो उन सभी से ये प्रतीत होता है कि वहाँ पर राष्ट्रीय आपातकाल की परिस्थितियाँ विद्यमान हैं। ठीक है, और यदि भारत सरकार चाहे तो पूरे भारत में भी वर्तमान में राष्ट्रीय आपातकाल लागू कर सकती है कि हमारे चाइना के साथ युद्ध की स्थिति बनी हुई है। ठीक है दोस्तों, तो यानी कि इस प्रकार से यहाँ पर हमारे यहाँ पर तो एक चीज आपको यहाँ सबसे महत्वपूर्ण याद रखने योग्य है दोस्तों, ये वाली देखना, यहाँ जो प्रावधान है इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। मैं इधर कोने में लिख रहा हूं अलग से, सिर्फ इसी के बारे में। ये मूल संविधान में था, ये बाद में थोड़ा जोड़ा गया। कब जोड़ा गया देखो, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 द्वारा। देखिए आप जब कॉपी में लिखें तो इसको नीचे लिखना है यहाँ पर, जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। कचरा करने की कोशिश मत करना बगल में लिखकर, इसको यहाँ पर लिखना है, इसके जस्ट नीचे लाइन करके इस प्रकार से एरो बना के फिर लिखना, ताकि वो अच्छे से समझ में आएगा कि ये बात किसके संदर्भ में की गई है। और इसको अंडरलाइन अवश्य करना, क्योंकि ये मूल संविधान में था और ये केवल किसी भाग पर या किसी क्षेत्र विशेष पर लागू किया जा सकता है। ये प्रावधान हमने कब किया? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। जैसे हम बात करें, इसको हम क्या कह सकते हैं कि क्षेत्र विशेष पर। ठीक है, अब देखो दोस्तों, ये तो हो गया कि हमारा राष्ट्रीय आपातकाल लागू कहां पर होगा। अब राष्ट्रीय आपातकाल लागू करने का आधार क्या है दोस्तों? ऐसा तो है नहीं कि जब मर्जी पड़े राष्ट्रीय आपातकाल लगा दो और जब मर्जी पड़े राष्ट्रीय आपातकाल हटा दो। सरकार ऐसा नहीं कर सकती दोस्तों। देखो, किसी भी काम को करने का कोई आधार होता है, कोई बेस होता है। मान लीजिए वर्तमान में आप बेरोजगार हैं, तो आप पढ़ाई किस पर्पस से कर रहे हैं? आपका कोई उद्देश्य होगा, आपको आगे लाइफ में कुछ करना होगा, तो उसका आधार होता है कि भाई मैंने ट्वेल्थ पास कर रखी है तो मैं ट्वेल्थ लेवल तक के ही एग्ज़ाम की तैयारी कर सकता हूँ। तो आपका आधार क्या है? ट्वेल्थ क्लास पास आउट होना। कोई व्यक्ति विशेष है जिसने ग्रेजुएशन कर रखी है तो वो ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम्स की तैयारी कर सकता है, क्योंकि उसका आधार क्या है, उसने ग्रेजुएशन कर रखा है। ठीक है, तो यहाँ हम बात करें तो आधार, यहाँ पर हमारे सामने तीन परिस्थितियां बताई गई हैं जिनके आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया जा सकता है। सबसे पहली जो परिस्थिति यदि हम कहें तो हम उसको कह सकते हैं युद्ध। नंबर दो, बाहरी आक्रमण। नंबर तीन, सशस्त्र विद्रोह। तो आपके सामने तीन परिस्थितियां हो गई दोस्तों। युद्ध का अर्थ हो गया किसी देश के साथ युद्ध होना, लड़ाई लड़ना। तो आप कहेंगे सर कैसे? मान लीजिए जब भारत ने पहले किसी देश पर हमला किया हो तो वो परिस्थिति क्या होगी? युद्ध। हमेशा याद रखना दोस्तों, एक बात, हम जिस तरीके से अभी तक हमने संविधान पढ़ा है और जिस प्रकार से अभी तक संविधान में जो चीज़ें बताई गई है उनके आधार पर मैं आपको बता रहा हूं। यानी कि मान लीजिए जब भारत ने पहले किसी देश पर आक्रमण किया हो तो वो स्थिति क्या होगी? युद्ध की स्थिति। लेकिन बाहरी आक्रमण, यदि कोई हमारा जो दुश्मन देश है, जो हमारा बाहरी देश, पड़ोसी देश है, यदि वो हम पर पहले आक्रमण करता है तो वो क्या होगा? बाहरी आक्रमण। और भारत की हमेशा से नीति रही है वसुधैव कुटुंबकम, संपूर्ण विश्व हमारा परिवार है, इसलिए भारत पहले कभी भी आक्रमण नहीं करता। यानी कि अब तक हमारे यहाँ जितने भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाए गए हैं वो बाहरी आक्रमण के आधार पर लगे हैं। साथ ही एक आपातकाल अन्य आधार पर भी लगा है, उसकी भी हम बात करेंगे। तो अगला है सशस्त्र विद्रोह। सशस्त्र विद्रोह, देखो इसका अर्थ ये है दोस्तों, आपके सामने जो हिंदी के जो छात्र हैं उनको ज्ञात हो रहा होगा, सशस्त्र यानी कि हथियारों के साथ किया गया विद्रोह। यदि भारत की जनता, भारत के लोग यदि हथियारों के साथ विद्रोह करते हैं, जरूरी नहीं है सभी लोग करें, किसी क्षेत्र विशेष के लोग भी ऐसा कर सकते हैं, समझ रहे हैं आप। या हम बात करें तो कुछ लोगों द्वारा भी ये किया जा सकता है, किसी समुदाय विशेष के लोगों द्वारा किया जा सकता है, किसी के भी द्वारा इस प्रकार का यदि कोई कार्य किया जाता है, यदि यदि मैं बात करूं हथियारों के साथ विद्रोह किया जाता है, सरकार का तख्ता पलट करने का प्रयास किया जाता है, तो ऐसी परिस्थितियों में भारत सरकार द्वारा या मैं कहूं भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। उस क्षेत्र विशेष पर जहां पर सशस्त्र विद्रोह हुआ है वहां पर राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। यानी कि क्षेत्र विशेष पर क्या लगा सकते हैं हम? सशस्त्र विद्रोह के आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकते हैं। अन्य आधारों में भी हम लगा सकते हैं क्षेत्र विशेष पर। बाहरी आक्रमण, यानी कि वर्तमान में हम चीन हमारे ऊपर जो अटैक कर रहा है, ऐसी परिस्थिति हम कहाँ लगाएंगे? लद्दाख। तो वो भी क्या हो गया? क्षेत्र विशेष हो गया। और हम चाहें तो पूरे भारत में भी लगा सकते हैं। अब आपको यहां से एक और चीज याद रखनी है। देखो दोस्तों, ये जो सशस्त्र विद्रोह शब्द है ये मूल संविधान में नहीं था। तो अब आपके सामने फिर एक नया सवाल खड़ा हो गया। जी हां दोस्तों, मूल शब्द में इसके स्थान पर आंतरिक अशांति शब्द का प्रयोग किया गया था और आंतरिक अशांति शब्द का प्रयोग करते हुए मैं जो हमारी पूर्व प्रधानमंत्री माननीय इंदिरा गांधी जी ने इस पर आंतरिक अशांति शब्द का उपयोग करते हुए भारत में 1975 में 25 जून 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया था। और उस समय अनेक जो हमारी हम कहें विरोधी पार्टियां थी या खुद की पार्टी के लोग थे, उनको आंतरिक अशांति फैलाने के आरोपों के आधार पर जेलों में डाल दिया गया था। तो ऐसी परिस्थितियों में जैसे ही सरकार परिवर्तन हुई और मोरारजी देसाई सरकार का गठन हुआ, उस समय जनता सरकार सबसे पहले गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी और उसके पहले प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। तो उनके द्वारा यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें तो संविधान में बहुत सारे चेंजेस उनके द्वारा किए गए। चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 उन्हीं के समय संपन्न हुआ था और बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 इंदिरा गांधी के समय संपन्न हुआ था दोस्तों। तो यहाँ हम बात करें तो मैं आपको यहाँ बता दूं, चौवालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा आंतरिक अशांति शब्द के स्थान पर प्रतिस्थापित, शब्द के स्थान पर प्रतिस्थापित, अर्थात यानी कि आंतरिक अशांति शब्द की जगह किसको जोड़ा गया था? सशस्त्र विद्रोह शब्द को भारतीय संविधान में स्थान दिया गया था। और ये किसके द्वारा किया गया? चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा ऐसा किया गया था। इसको करने का कारण क्या था, मैंने आपको अभी बता दिया कि आंतरिक अशांति इस शब्द के आधार पर मैं जो हमारी पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के द्वारा 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया गया था। ठीक है, इसी कारण इस शब्द को हटाया गया क्योंकि ये विवादास्पद शब्द था और इसकी ना तो संविधान में कहीं कोई परिभाषा दी गई थी, इसे परिभाषित भी नहीं किया गया था दोस्तों। ठीक है, तब आपके सामने आधार हो गया। यदि एग्जामिनर आपसे पूछ ले कि राष्ट्रीय आपातकाल कितने आधारों पर लगाया जा सकता है, तो उम्मीद करता हूं कि आप जो है इसका आंसर दे सकते हैं। अर्थात कितने आधारों पर? तीन आधारों पर। आपको ये याद रखना है दोस्तों, कितने आधार हैं? तीन आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। क्लियर है? अब हम इससे थोड़ा आगे की तरफ बढ़ते हैं और आगे हम बात करेंगे दोस्तों इसके पश्चात कि जो घोषणा है वो किस प्रकार से की जाएगी और किस प्रकार से इसे लागू किया जाएगा, इन दोनों के संदर्भ में अभी मैं चर्चा करने वाला हूं दोस्तों। सबसे पहले तो यहां पे जैसा कि मैं अभी आपको बार-बार कह रहा था, आपने शायद बात को नोट किया नहीं किया, तो मैं आपको पुनः एक बार याद दिला दूं कि अभी वर्तमान में जैसी परिस्थितियां हैं उनके आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। तो क्या जब वास्तव में युद्ध होगा तभी राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा? क्या जब वास्तव में चाइना अटैक करेगा तभी राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा? क्या वास्तव में आर्म्ड रिवोल्यूशन अर्थात सशस्त्र विद्रोह होगा तभी राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा? या ऐसी परिस्थितियों की आशंका के मद्देनजर भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है? जी हां दोस्तों, यहां याद रखिएगा, भारतीय संविधान को अनुच्छेद 352 ये शक्ति प्रदान करता है कि ये तीनों परिस्थितियां यदि राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है या होने वाला है या बिल्कुल निकट ऐसी परिस्थितियां हैं, तो उन वास्तविक स्थिति से पहले भी भारत का राष्ट्रपति इन तीन आधारों पर राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकता है दोस्तों। उम्मीद करता हूं आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। ठीक है, तो मैं यहां पर लिख देता हूं आपको शॉर्ट रूप से, आप इसको जो है स्टार डाल के आप लिख लीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ठीक है, राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा वास्तविक वास्तविक परिस्थितियों से पूर्व भी की जा सकती है। केवल मात्र इन परिस्थितियों के संभावना मात्र पर। ठीक है दोस्तों, आपको यहां याद रखनी है, यदि राष्ट्रपति को ऐसा समाधान हो जाता है, राष्ट्रपति को ऐसा विश्वास हो जाता है, राष्ट्रपति को ऐसी संभावनाएं व्यक्त हो जाती हैं कि इन तीनों में से कुछ भी देश में घटित होने वाला है, तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। तो यदि मैं आपसे कहूं वास्तविक परिस्थितियों से पूर्व भी ऐसी घोषणा भारत के राष्ट्रपति कर ही कर सकते हैं। देखो, वास्तव में युद्ध होगा तब तो लगाना ही लगाना है, वास्तव में बाहरी आक्रमण होगा तब भी लगा सकते हैं, वास्तव में सशस्त्र विद्रोह होगा तब भी लगा सकते हैं। लेकिन जब आपको पता है हमारे पास इंटरनल फुल इंफॉर्मेशन है कि युद्ध होने वाला है, हमारी सुरक्षा एजेंसियों ने हमें ये सूचना दे दी, तो सबसे पहले देखो दोस्तों, जिस प्रकार मैं आपको बताऊं ये अधिकार क्यों प्रदान किया गया है, क्योंकि कुछ लोगों का मत है, आप में से आप बहुत से लोगों के मन में विचार आ रहा होगा कि ऐसे तो राष्ट्रपति कभी भी राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकता है। ऐसा नहीं है दोस्तों। देखो, जब भी आपको पता है बारिश होती है तो छोटी मोटी चीजें सीमा पर चलती रहती हैं उसी प्रकार, लेकिन जब अचानक से भारी बारिश होती है तो मौसम विभाग द्वारा चेतावनी दी जाती है कि बाढ़ आने की प्रबल संभावना है, जो लोग हैं पानी का स्तर अधिक होने वाला है, सुरक्षित सुरक्षित स्थानों की ओर चले जाएं। तो जो लोग मौसम विभाग की चेतावनी को मानकर समझकर सुरक्षित सुरक्षित स्थानों की ओर पलायन कर जाते हैं तो वे सुरक्षित रहते हैं। यानी कि ये हमारे प्राथमिक सुरक्षा उपाय हैं दोस्तों।
ठीक है, इसी प्रकार जब सेना का हमारा बॉर्डर पे छोटे मोटे झगड़े बारिश के समान चलते रहते हैं, लेकिन अब ये बात फिक्स हो गई कि युद्ध होने वाला है, तो हमारी सुरक्षा एजेंसियों ने चेता दिया कि साहब युद्ध तो होगा। होगा कब? दो पाँच सात दिन में कभी भी हो सकता है या कल ही हो सकता है। तो ऐसी परिस्थितियों में तुरंत प्रभाव से सरकार द्वारा national emergency घोषित की जा सकती है, अर्थात राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, जिससे हम अधिक से अधिक जो हमारा साजो सामान है जिसका नुकसान होने वाला है, या हम युद्ध के लिए प्रिपेयर हो सकते हैं, हम बाहरी आक्रमण को रोकने के लिए तैयारी कर सके। national emergency का मतलब होता है संपूर्ण पावर पूरे भारत की यदि हम बात करें तो वो सीधा संघ सरकार के अधीन चली जाती है। राज्य सरकारें भी संघ सरकार के अधीन ही काम करती हैं, काम वही करेंगे, मुख्यमंत्री भी होगा, मंत्रिपरिषद भी होगी, सब होगा, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट जैसा आदेश देगी उसी के अनुसार ये सब काम करेंगे। इसके ऊपर भी हम अभी चर्चा करने वाले हैं, जो इसके प्रभाव होंगे उन पर चर्चा करेंगे। लेकिन मैं आपको यहाँ को बता दूं, आपको ये परिस्थिति समझ में आई होगी कि भाई पहले क्यों किया जा सकता है। ठीक है, अब देखो दोस्तों, आगे मैं यहाँ आपको बता देना चाहता हूं कि आधार हो गया, अब इसको लागू करने का तरीका क्या है, इसको लागू कैसे किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति अपनी मर्जी से ही लागू करेगा, इसके लिए भी लागू करने का एक तरीका है। संविधान में बताया गया है कि जब तक संघ के मंत्रिमंडल द्वारा लिखित रूप में इस प्रकार की कोई सिफारिश राष्ट्रपति को नहीं की जा सकती है, नहीं की जाती है, तब तक भारत के राष्ट्रपति द्वारा इस प्रकार का कोई भी प्रावधान नहीं किया जाएगा, कोई भी आपात उद्घोषणा नहीं की जाएगी। तो उसी को हम पढ़ रहे हैं दोस्तों। आइए देखिए, लागू करने का तरीका क्या है। तो लागू करने का तरीका है दोस्तों, यदि हम बात करें राष्ट्रपति द्वारा संघ के मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर, देखो दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर पहले भी एक तरीके से हम कहें ये प्रावधान बाद में संविधान में जोड़ा गया था, क्योंकि इसका कारण था कि हमारा जो 1975 वाला जो आपातकाल था, यानी कि जिसे हम आंतरिक आपातकाल भी कहते हैं, क्योंकि वो आंतरिक अशांति के आधार पर लगाया गया था। तो सबसे विवादास्पद आपातकाल वही आपातकाल रहा था और इसी कारण आपातकालीन प्रावधानों में बहुत सारे चेंजेस किए गए थे दोस्तों। ठीक है, क्योंकि आपको भी पता है जब कोई विषय वस्तु विवादों में रहती है तो उसमें परिवर्तन होना स्वाभाविक है। ठीक है, तो हम यहाँ बात करें तो राष्ट्रपति द्वारा संघ के मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर ही राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की जाएगी, अन्यथा नहीं की जाएगी। तो क्या ये मूल संविधान में था? जी नहीं, इसे बाद में जोड़ा गया। बाद में कब जोड़ा गया इसको आपको यहां लिखना है इस प्रकार से। यह भी जोड़ा गया चौवालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। ठीक है, यानी कि पहले राष्ट्रपति उद्घोषणा कर सकता था आपातकाल की, लेकिन अब यह प्रावधान कर दिया कि जब तक संघ के मंत्रिमंडल, देखो दोस्तों यहां पर आपको स्पेशली ध्यान रखना, मैंने मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया है, ना कि मंत्री परिषद। यहां दोस्तों आपके सामने कई बार ऑप्शन में आता है कि राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया जा सकता है संघ के मंत्रिपरिषद की लिखित सिफारिश पर, संघ के मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर, संघ के प्रधानमंत्री की लिखित सिफारिश पर, राज्यों के, राज्यों के मुख्यमंत्रियों की लिखित सिफारिश पर। इस प्रकार से आपके सामने सवाल आता है। तो पहला होगा, पहला ही ऑप्शन होगा संघ के मंत्री परिषद की लिखित सिफारिश पर, और दूसरा ऑप्शन होगा संघ के मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर। तब आपको वहां पे आइडेंटिफाई करना है कि सर ने मंत्रिमंडल शब्द बताया था। देखो दोस्तों, संविधान सिर्फ शब्दों का खेल है। यदि आपको संविधान में शब्दों का अर्थ पता है, शब्दों की समझ है कि शब्द क्या कहना चाह रहा है, शब्द को किस रूप में परिभाषित किया गया है, इसका मतलब आपको संविधान में मार्क्स लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। और यदि आपको संविधान की शब्दावली नहीं आती है तो इसका अर्थ यह है कि कोई भी क्वेश्चन आपके सही नहीं करवा सकता। मैं एकदम एग्जैक्ट बात कह रहा हूं दोस्तों। तो जैसा मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं, एक एक शब्द को क्लियरिफाई कर रहा हूं, इतना टाइम इसीलिए लगा रहा हूं कि आपको समझना है, रटना नहीं है कि मंत्रिमंडल है, मंत्री परिषद नहीं है। मंत्री परिषद क्यों नहीं है? सर ने बताया कि सर ने यहाँ पर बताया कि मंत्रिमंडल अर्थात प्रधानमंत्री और उसके कुछ मंत्रियों का समूह, जिसको हम बात करते हैं कैबिनेट मंत्रियों का जो समूह होता है वही मंत्रिमंडल में आते हैं। मंत्रिपरिषद सभी मंत्री आ जाएंगे, लेकिन यहां पे केवल किसका प्रयोग किया गया है? मंत्रिमंडल। और वो भी कैसी सिफारिश? लिखित सिफारिश। उसके सामने ऐसा भी हो सकता है मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश, मंत्रिमंडल की मौखिक सिफारिश। ध्यान रखना दोस्तों, काफ़ी सवाल ऐसे आते हैं एग्जाम में, हम जल्दबाजी में ऐसे सवाल गलत करके आते हैं। आइंदा आपको ऐसा कोई भी सवाल गलत नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूं आपका यहां से ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इससे अधिक नीचे आपको दिखेगा नहीं, तो फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम आगे बात करें। अभी दिख रहा है तो एक लाइन और लिखवा देता हूं आपको मैं यहां पर। मुझे लगा नहीं दिख रहा, लेकिन मुझे अभी बताया गया कि अभी दिख रहा है, आप लिख सकते हैं एक लाइन। देखो, यदि हम बात करें संविधान में, ये आपका नोट डाल के लिखना है, काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग केवल अनुच्छेद तीन सौ बावन तीन में किया गया है। जी हां दोस्तों, मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग केवल और केवल यही इसी अनुच्छेद में किया गया है और उसका अनुच्छेद तीन सौ बावन का जो तीसरी धारा है उसके अंतर्गत यदि हम बात करें मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है। बाकी संविधान में प्रत्येक जगह आपको मंत्रिपरिषद शब्द मिलेगा, आपको मंत्रिमंडल शब्द केवल और केवल यही मिलेगा अनुच्छेद तीन सौ बावन में। तो यदि मैं आपसे बात करूं तो यदि अनुच्छेद तीन सौ बावन में केवल किस शब्द का प्रयोग किया गया है? मंत्रिपरिषद का, मंत्रिमंडल का, प्रधानमंत्री का, उपरोक्त सभी। किसका किया है? मंत्रिमंडल का। या ना तो प्रधानमंत्री के बारे में लिखा गया है, या ना तो प्रधानमंत्री के बारे में लिखा गया है, ना ही मंत्रिपरिषद के बारे में लिखा। यहां केवल लिखा गया है मंत्रिमंडल, और मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर ही भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है। दोस्तों क्लियर हो गया। अब इसके बाद में ये जो हमने लागू करने का जो तरीका था, मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर लागू कर दिया जाएगा। अच्छा, लागू कर दिया साहब, राष्ट्रपति ने घोषणा भी कर दी, फिर क्या होगा? देखो दोस्तों, फिर इसे जारी रखने के लिए संसद से अनुमोदन आवश्यक है, अर्थात संसद से स्वीकृति आवश्यक है। अब संसद से स्वीकृति आवश्यक है तो यदि हम बात करें संसद स्वीकृति किस प्रकार प्रदान करेगी, किस बहुमत से स्वीकृति प्राप्त होगी, ठीक है, तो मैं आपको वर्बली बता दूं एक बार, फिर हम आगे लिखेंगे। देखो, एक बार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा करने के पश्चात एक महीने तक राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा प्रभावी रहती है, यानी कि 30 दिन तक। यदि 30 दिनों के अंदर संसद के अनुमोदन से ये पारित नहीं हुआ, संसद से अनुमोदित नहीं हुआ, अर्थात संसद ने राष्ट्रीय आपातकाल के इस प्रस्ताव को अनुमति प्रदान नहीं की, तो यह स्वतः ही समाप्त हो जाएगा। यानी कि यदि हम बात करें राष्ट्रीय आपातकाल सबसे पहले कब समाप्त होगा? एक महीने में हो जाएगा। वैसे तो राष्ट्रपति कभी भी इसे वापस ले सकते हैं, लेकिन यदि हम बात करें तो 30 दिन में समाप्त हो जाएगा। अब यदि संसद पारित करे तो पारित किस प्रकार से करेगी? देखो, संसद के दो सदन हैं, पहला राज्यसभा, दूसरा लोकसभा। दोनों सदन अपनी अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत, सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत प्लस उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों का दो बटा तीन बहुमत के द्वारा यदि इस प्रस्ताव को पारित करते हैं तभी यह छह महीने तक जारी रहेगा। अर्थात अगर संसद ने एक बार इस राष्ट्रीय आपातकाल के प्रस्ताव को पारित कर दिया तो यदि मैं आपसे बात करूं तो ये कितने समय तक जारी रहेगा? ये जारी रहेगा दोस्तों छह माह तक। कितने समय तक? छह माह तक। छह माह बाद में फिर क्या होगा? छह माह बाद पुनः इसी प्रकार के अनुमोदन द्वारा संसद से इसे पारित करवाना आवश्यक है। ठीक है साहब, छह महीने, अर्थात प्रत्येक छह महीने पर। अब आपको यहां याद रखना है, यानी कि जैसे ही छह महीने होंगे उससे पहले ही संसद ये प्रस्ताव पारित कर दे कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल आगे जारी रहेगा। अब यहां से सवाल ये बनता है कितने समय तक जारी रहेगा? तो देखिए दोस्तों, अनिश्चित काल के लिए कितने भी समय तक जो संसद इस प्रकार से राष्ट्रीय आपातकाल को बढ़ा सकती है। ठीक है, अब आप कहेंगे साहब बढ़ा दिया, विशेष बहुमत का अर्थ क्या होता है? देखो दोस्तों, विशेष बहुमत का अर्थ यही होता है कि सदन की कुल सदस्य संख्या, जैसे मैंने आपको बताया, सदन की कुल सदस्य संख्या का बहुमत प्लस जो लोग उपस्थित हैं और जिन जो लोग मतदान कर रहे हैं उनका भी दो बटा तीन बहुमत होना आवश्यक है। ठीक है, अब कुछ लोगों के मन में सवाल उत्पन्न हो रहे होंगे कि सर मान लीजिए संसद ने अनुमोदन नहीं दिया तो छः महीने एक बार दे दिया, दोबारा नहीं दिया तो तो स्वतः ही राष्ट्रीय आपातकाल जैसे ही उसकी छः माह की अवधि समाप्त होगी, समाप्त हो जाएगा दोस्तों। इसके लिए अलग से कोई प्रस्ताव लाने की आवश्यकता नहीं है, अपने आप समाप्त हो जाएगा। अच्छा चलो अभी इस पर, इन सभी पर काफ़ी सारी अपनी चर्चा करनी है हमें, ठीक है, ये कक्षा काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो फटाफट से दोस्तों पहले तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। तो अगली कक्षा में हम बात करेंगे, क्योंकि अभी एवरेज 40 से 45 मिनट की क्लास हम रखेंगे, ज़्यादा लंबा नहीं, क्योंकि बच्चे को थोड़ा टाइम वगैरह भी चाहिए होता है, ठीक है। तो देखो तो स्टूडेंट्स, आज हमने राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में बात की, इससे आगे हम अगली कक्षा में बात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि अभी राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां पूरी नहीं हुई है दोस्तों। ये एक फॉर्मेट है, आपको इसी फॉर्मेट में याद रखना है, क्योंकि हम जो तीनों राष्ट्रपति शासन की तीन, जो हमें तीनों राष्ट्रपति की यदि हम बात करें आपातकालीन शक्तियां इसी फॉर्मेट में पढ़ने वाले हैं। एक एक कंसेप्ट क्लियर करके पढ़ेंगे। जो मेरे दोस्त नए हैं, जो मेरे मित्र नए हैं, वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार पुनः मैं उन्हें याद दिलाना चाहता हूं। साथ ही में हमारे वीडियोस को लाइक करें, उन पर कमेंट करें दोस्तों, और साथ ही में अपने सभी दोस्तों को शेयर ज़रूर करें दोस्तों, ठीक है। तो अगली कक्षा में पुनः मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।